Hi friends, welcome back to my channel और मैं हूं Bharti और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं Portulaca की एक और वीडियो। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरह से Portulaca को छोटी से छोटी कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास एक तीन इंच का पॉट है, छोटा सा है। इसमें दो तरह की Portulaca पहले ही लगी हुई है जो कि मैंने निकाली नहीं है। ये जो आप छोटे-छोटे पिंक कलर के फूल देख रहे हो, ये देसी वैरायटी है जो नेचुरली ग्रो हो जाती है और इसके साथ एक और वैरायटी है। तो सबसे पहले हम मिट्टी को गीला कर लेंगे। तो किसी भी तरह की मिट्टी ले सकते हो आप। तो उसके बाद मैंने एक ये कटिंग ली है, थोड़ी लंबी ब्रांच है, तो इसकी हम छोटी-छोटी कटिंग करके आज ग्रो करेंगे। ये जो लीव्स है हटा दीजिए और आप इन लीव्स को भी ग्रो कर सकते हो। तो वो मैं किसी और वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो जैसे हमने ब्रांच ले ली है, अब इसका नीचे का जो पोर्शन है थोड़ा सा अनइवन है, मैं इसको कट कर दूँगी और इसको भी मैं ग्रो कर दूँगी। और यहाँ से मैं छोटी-छोटी इसकी कटिंग लूँगी इस तरह से। तो आप इतनी छोटी कटिंग भी इसकी ग्रो कर सकते हो। तो इतना इजी टू ग्रो प्लांट है ये। तो इस तरह से देखिए मैं छोटी-छोटी इसकी कटिंग ले रही हूँ। जैसे कि हमें पता है कि जो आ, कोई भी कटिंग होती है हमें नोड एरिया के साथ ग्रो करनी होती है। तो इसके जो नोड एरिया है काफ़ी पास-पास बने हुए होते हैं, जिसके कारण इसकी छोटी से छोटी कटिंग भी ग्रो हो जाती है। तो बस अब हम इसको कलेक्ट कर लेते हैं। और ग्रो करते हैं। तो यहाँ पे मैं इसमें थोड़ी सी मिट्टी और ऐड कर लूँगी क्योंकि काफ़ी कम थी मिट्टी, और इसमें मैं एक एक करके इसको लगा दूँगी। तो हल्का सा बस मिट्टी में दबाना है ताकि जब इसमें हम वाटरिंग करें इसकी जो कटिंग है इधर उधर ना उड़ जाए। तो मिट्टी में आप पानी जो है पहले ही मिला लें, उसको गीला कर लें अच्छे से, फिर इसमें ये लगाएं। क्योंकि जब आप इसको लगा के पानी डालोगे तो ये जो कटिंग है वो पानी के साथ ऊपर को आ सकती है, जिससे हमारी कटिंग डिस्टर्ब हो जाएगी और हो सकता है वो ग्रो ना हो सके। तो इस तरह से मैं इसको पूरे पॉट में लगा दूंगी।
तो यहाँ पे हमारी कटिंग लग चुकी है, आप देख सकते हो। और जिससे हमने इसको कट किया है वो वाली ब्रांच भी हम इसमें ऐड कर देंगे। शायद ये वाइट कलर के फूल है, इसकी स्टेम तो देखने से ऐसे ही लग रहा है, बाकी जब इसके फूल निकलेंगे तभी हमें पता चलेगा कि वाइट है या येलो है, क्योंकि येलो और वाइट की स्टेम जो होती है दोनों एक जैसी ही लगती है। तो इसको भी मैं यहाँ पे ग्रो कर दूँगी, ये भी इजीली ग्रो हो जाएगा। तो अगर आपके पास भी ये वाला प्लांट है तो आप इसको ज़रूर इस तरह से ग्रो करें। तो फिर इसकी जो रिज़ल्ट है, जब ये अच्छे से ग्रो हो जाएगा तब मैं आप लोगों के साथ इसकी जो वीडियो है शेयर करूँगी। तो अब तो फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।